तो दोस्तों आप भी एक मेरी तरह csc vle csc संचालक, तो दोस्तों आप सभी के लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज आ चुका है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें जो कि ऑप्शन आ चुका है Ujjwala Yojana का बेनिफिशियरी registration start हो चुका है। हम किसी भी जो कि इंडियन सिटीजन का जो गरीब लोग होते हैं उनके जो कि हम फ्री में एक गैस रजिस्ट्रेशन करके दे सकते हैं। और यहाँ पर फॉर्म खोल चुका है और यहाँ पर हम जो कि आधार कार्ड, राशन कार्ड के माध्यम से उनका जो कि एक फ्री का गैस एलपीजी कनेक्शन जो कि रजिस्ट्रेशन करके हम जो कि एक या दो दिन में उनको जो कि गैस दिला सकते हैं। और ये काम स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर जो कि फॉर्म देख सकते हो सब कुछ खोल चुका है और यहाँ पर हमें काम भी स्टार्ट हो चुका है। तो भाई आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस सर्विस में कैसे काम करना है और इसका आईडी पासवर्ड कैसे मिलेगा, कमीशन वगैरह कितना मिलेगा और कौन-कौन csc vle इसमें काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई सबसे पहले तो दोस्तों आपको जो कि इस वाली वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर जो कि आपको एक बार यहाँ पर जो कि lpg distributor थ्रू csc का वो रजिस्ट्रेशन कर लेना है। आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है, मैं यहाँ पर कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ और आपको यहाँ पर इंस्टेंट आईडी मिलेगा और आप जो कि इंस्टेंट आज रजिस्ट्रेशन करोगे तो भाई कल इस पर आप जो कि काम कर पाओगे। तो यहाँ पर आके दोस्तों मैंने जो कि ऑलरेडी जो कि यहाँ पर फिल कर चुका हूँ और मेरा जो कि you have already registration this portal, क्योंकि भाई मैं पहले से इसमें काम कर रहा हूँ और मैं जो कि अभी गैस टैंक सिलेंडर जो कि मैं डिलीवर भी करता हूँ। तो भाई ये बात आपको ध्यान देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें आ जाती है वीएलई रिपोर्ट। वीएलई रिपोर्ट पर आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर जो कि VLE report dashboard under development पर यहाँ पर काम चल रही है। जब तक जिसका भी यहाँ पर जो कि सक्सेसफुल हो जाता है दोस्तों अंडर डेवलपमेंट पर है। तो भाई आपको क्या करना है, आपको जो कि आपका जो स्क्रीन पर देख सकते हो जो एग्रीमेंट पेपर होती है वो आपको पहले इस वेब पोर्टल पर आना है, फुल्ली आपको जो कि यहाँ पर सबमिट कर देना है, अपलोड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको किसी भी आपका आसपास का जो कि एक डिस्ट्रीब्यूटर, gas distributor के पास विजिट करना है, जाना है। देखो बात को समझो, जाने के बाद भाई आपको जो कि एग्रीमेंट के बारे में बात कर लेना है। वो लोग नहीं मानते हो तो भाई आपको बैग आ जाना है और आपको दो तीन csc vle को कॉन्टैक्ट कर लेना है और आपको दो तीन csc vle एक साथ जाना है। देखो मैंने भी एक आदमी गया था, मुझे वो लोग भी रिफंड भेज दिए, मतलब रिटर्न भेज दिए, क्योंकि भाई वहां पर एक, एक लोगों के लिए एग्रीमेंट करने के लिए बहुत टाइम लगती है, वो टाइम देंगे ये वगैरह जो कि बहुत टेंशन वगैरह हो जाती है। एक साथ दो तीन लोगों का जो कि एग्रीमेंट होगा तो भाई वो लोग आसानी से मान जाते हैं, हाँ चलो एग्रीमेंट कर देंगे, कुछ इस टाइप से होती है। तो भाई आपका किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के साथ एग्रीमेंट वगैरह हो जाती है तो भाई आपका काम बन गया मान लो। उसके बाद दोस्तों कंटिन्यू आपका जो कि गैस डिलीवर होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद से दोस्तों आप जो कि इस पोर्टल पर आके काम कर पाओगे। देखो कैसे काम कर पाओगे मैं बता देता हूँ। जैसे कि हमारा जो कि ये डिजिटल सेवा पोर्टल के थ्रू जो कनेक्ट किया गया जो वेबसाइट है, यहाँ पर हमारा उज्ज्वला न्यू कनेक्शन का हमें ऑप्शन अभी तक नहीं बता रही है, क्योंकि भाई यहाँ पर अंडर डेवलपमेंट पर चल रही है। देखो जैसे कि मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, जैसे कि इंडियन ऑयल हो गया, मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर हमें क्या कर रही है, यहाँ पर हमें जो कि कुछ एरर दिखा रही है, कुछ वगैरह वगैरह का जो ऑप्शन दे रही है। तो भाई आपको क्या करना है, जब आपका किसी भी gas distributor के साथ जो कि आपका अच्छी रिलेशन हो जाती है, एग्रीमेंट हो जाती है, सब कुछ हो जाती है, तो भाई आपको सीधी सी बात है, प्रधानमंत्री Ujjwala Yojana का जो ऑफिशियली गवर्नमेंट वेबसाइट है वहां पर आना है। वहां पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो कि ऑनलाइन शुरू है, कभी भी कहीं पर भी आप जो कि काम कर सकते हो। आप किसी भी स्टेट का हो, इंडिया का किसी भी स्टेट का हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट का वैल्यू हो, आप यहाँ से काम कर सकते हो। देखो मैं क्या प्रोसेस समझ रहा हूँ वो आप समझो। तो भाई इस वाली वेबसाइट पर आना है, सीधी सी बात यहाँ पर नीचे दिया गया है कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बता दिया गया है, क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, कौन सी एलिजिबिलिटी होना चाहिए, क्या सब कुछ है यहाँ पर बता दिया गया, सब कुछ डिटेल में बता दिया गया है। नीचे आते हो ऑनलाइन एप्लीकेशन दिया गया है। उसके बाद दोस्तों आपने आपका जो एग्रीमेंट हुआ है जिस डिस्ट्रीब्यूटर के साथ भी, यहाँ पर देख सकते हो इंडियन भारत गैस और एचपी गैस, जिसके साथ भी एग्रीमेंट हुआ है उसके साथ आपको क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर मुझे एचपी गैस के साथ एग्रीमेंट हुआ है, मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद दोस्तों उसका एक डैशबोर्ड खोल के आएगा, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ। यहाँ पर डैशबोर्ड खोल के आ चुका है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हो एक जो कि हमें कनेक्शन टाइप लिखा गया है और रेगुलर कनेक्शन रजिस्ट्रेशन और उज्ज्वला बेनिफिशियरी कनेक्शन यहाँ पर देख सकते हो। तो हमें क्या सिलेक्ट करना है, उज्ज्वला सिलेक्ट करना है। उज्ज्वला सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर हमें I accept above the declaration पर टिक करना है और हमें जो कि दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद ये लोडिंग होगा पेज और नीचे हमें जो कि हमारा फॉर्म खोल के आ जाएगा, मतलब सर्च या डिस्ट्रीब्यूटर नेम वाइज और लोकेशन वाइज। तो आपको लोकेशन सिलेक्ट करना है, नीचे आना है, आपका जो भी स्टेट है, जैसे कि मेरा उड़ीसा है, मैंने उड़ीसा सिलेक्ट कर दिया। आपका जो भी स्टेट है, सॉरी जो भी डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करना है और आपका जो डिस्ट्रीब्यूटर का नेम है वो डिस्ट्रीब्यूटर का नाम यहाँ पर आपका शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपका जो डिस्ट्रीब्यूटर का नाम है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना, जो भी इनमें से डिस्ट्रीब्यूटर है। तो मैं यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर नेम सिलेक्ट कर दिया और नेक्स्ट ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर खोल के आ जाती है हमारा एक्चुअल का जो फॉर्म, जो हमारा Ujjwala Yojana का नया गैस कनेक्शन खोल लेने का एक फॉर्म खोल के आ जाती है। तो भाई आसानी से यहाँ पर जो कि किसी भी कस्टमर का, किसी भी हमारा जो रेसिडेंट का, किसी भी बेनिफिशियरी का आसानी से इस वाले फॉर्म पर जो कि आपको अप्लाई करना है, यहाँ पर जो कि टिक करना है, यहाँ पर टिक करना है, उनका आधार नंबर देना है, उनका जो भी फुल नेम है फुल नेम देना है, मिडिल नेम, लास्ट नेम, उनका डेट ऑफ बर्थ, उनका कास्ट कौन सा है, ओबीसी, एसटी, एससी, अदर जो भी है। उसका दोस्तों उनका जो कि डेट ऑफ इशू जो कि यहाँ पर बता देगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उनका date of birth, caste select करके भाई उनका राशन कार्ड का डेट यहाँ पर देना है, राशन कार्ड इशू डेट देना है, राशन कार्ड का नंबर देना है और उनका जो लोकेशन है रूरल एरिया है या अर्बन एरिया है वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों उनका town, city, district, state name, email ID, post office, phone number, resident phone number, mobile number, pin code हो गया। फिर से उनका जो पर्टिकुलर ऑफ बैंक अकाउंट में जो आधार नंबर है वो आधार नंबर देना है, उनका IFSC code, bank account number, उनका नेम, एलपीजी कनेक्शन वो चौदह किलो मतलब चौदह के जी टू पॉइंट दो सौ ग्राम लेना चाहते हैं या फाइव पाँच किलो का लेना चाहते हैं या फाइव के जी का डीबीसी डबल बोतल लेना चाहते हैं, वो आपको सिलेक्ट करना है। उसका दोस्तों उनका जो proof of address, proof of address में उनका वोटर आईडी कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, राशन कार्ड देना चाहते हैं, जो भी इनमें से जो डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं वो डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर सिलेक्ट करके उनका प्रूफ आईडी का जो नंबर होती है वो नंबर देना है। उसका दोस्तों उनका आधार कार्ड का फोटो अपलोड करना है।
एड्रेस प्रूफ का फोटो अपलोड करना है, पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करके दोस्तों राशन कार्ड में जितने भी फैमिली मेंबर है उनका दोस्तों जो कि एक्सोनस जो फाइल है यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए दिया गया, आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है और यहाँ पर डाउनलोड होके आ जाएगा। देख सकते हो मैं इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। इसमें जितने लोग का भी जो फॉर्म है उनका राशन कार्ड में जितने लोग हैं, जिनका आधार नंबर है, जिनका रिलेशन, जेंडर, सब कुछ यहाँ पर भर के दोस्तों उस वाली फाइल पर आपको अपलोड कर लेना है। अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर भी उनका रिलेशन में कौन कौन है, अंकल, आंटी, पीओ जो भी है, mother law, father in law, daughter जो भी है उनका ऐड मेंबर करके दोस्तों यहाँ पर डिलीट कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। यहाँ पर जो कि सबमिट करके नीचे आना है, I accept the above declaration submit करके दोस्तों आपको आगे वाला प्रोसेस चले जाना और वो जो फॉर्म निकलती है वो फॉर्म निकाल के दोस्तों आपको जो कि सीधी सी बात है जो गैस ऑफिस होती है, जो हमारा डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट होती है, वहां पर आके सबमिट करने के बाद दोस्तों जो भी आपके जिस कस्टमर का भी आपने जो कि रजिस्ट्रेशन किए थे, जिस रेसिडेंट का भी आपने रजिस्ट्रेशन किए थे दोस्तों उनको जो कि भेज देना है उस उसी gas distributor पॉइंट को, या तो आपके पास भी जो कि आप ले सकते हो और उनको जो कि एक नया गैस सिलेंडर मिल जाएगा, नया एक जो कि स्टोव मिल जाएगा, सब कुछ फ्री में मिल जाएगा दोस्तों और आपका जो काम है वो काम बन जाएगा। और आपके पास CSC आईडी नहीं है और आप फिर भी आप जो कि बिना gas distributor पॉइंट लेके ये काम करना चाहते हो तो दोस्तों ये काम भी कर सकते हो। मैं थोड़ा सा यहाँ पर जो कि हिंट और ज्ञान दे देता हूँ। जैसे कि दोस्तों आपको बिना CSC आईडी, बिना gas distributor पॉइंट लेके वाला काम करना चाहते हो तो भाई आपका साइबर कैफे है या किसी भी जो कि सेंटर है तो दोस्तों आपको एक बैनर बना के चिपका लेना है। आपके पास जो भी कस्टमर आते हैं उनका डायरेक्ट ऑनलाइन पर जो कि रजिस्ट्रेशन कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों आपको किसी भी एक gas distributor के पास जाके आपको बातचीत कर लेना है कि मेरा पास एक दुकान है, मेरे पास बहुत लोग आते हैं तो मैं उनका ऑनलाइन करता हूं, तो आपकी मैं जो भी मेरा एप्लीकेशन होगा, जो फॉर्म होगा, मैं यहाँ पर भरूंगा और आपके पास लेके सबमिट कर दूंगा, तो आप मुझे अप्रूव करके वो वाला नया गैस दे सकते हो। कुछ इस टाइप से भी आप जो कि ये वाला काम कर सकते हो। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में बस इतना। वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी दोस्तों दबा के लाइक कीजिए और चैनल में पहली बार आए तो दोस्तों कुछ इस तरह का नया नया इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए वो लाल कलर का बटन दबा को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में। आज के लिए टाटा एंड बाय बाय, जय हिंद।